इलाहबाद हाइकोट के सामने स्थित स्टेट बिल्डिंग में आग लग गई। इससे तमाम महत्वपून फाइले जल कर राक हो गए। मौके पर फायर ब्रिगेड के कर्मचारी पहुचकर आग बुझाने का प्रयास कर रहे हैं। आग लगने के कारणों का पता नहीं चल सका है। हिलावाद हाइकोट के सामने उत्तर प्रदेश महाधिक्ता का कार्याले में सुबह छठे मंजिले से धुआ उठने पर हरकम्फ मच गया। जब तक फायर ब्रिगेड की गाडिया आई और आग पर काबू पाने का प्रयास शुरू हुआ तब तक आग ने विक्राल रूप धारन कर लिया। छठे मजिल की आग साथवे और आठवे तल तक पहुच गई। हजारों फायले जलकर राख हो गई। मौके पर अफरातफरी मची है। तमाम आला अधिकारी पहुच गए है। को चाया शीन एतव घॉक्ति धुप को बीदिया और के लिख लगा विधिया चौन को जाओ है। जल्दी उनके भी का वे चाहरों का अभी पता लगाया जारा है निएस्वे समीषवे मैं फरदर अभी इन सब के बारे में नहीं पता सकता है वो तो जो इंटर्नल जांचे होंगी उन्हें रेपॉर्ट देखा जागा तभी बताए जा सकता है अभी हमारा प्राइटी जो है आग को बुझाना है और हमारी टीमें इसके लिए लगी हुए मैंने बताया अभी कि अभी वजहों के बारे में नहीं कहा जा सकता है में डिटेल इसकी जब जांचोंगे तभी पता चलेगा कि मैंने अभी आपको बताया जिले की जो हमारी फायर की टीम है पूरी टीम लगी हुए उसके अलावा जन्पत प्रताबगर जन्पत कौशांबी आमी की एयर फोस की और साथी साथ जो पावर प्लांट है वहां की फायर टीम में इसमें लगी हुए लगी हुए प्ला कर्शली है रया जन्पत वल मुए